हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 lesson 21 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे सामंतवाद के रूप और संरचनाओं के बारे में। इससे पहले वाला जो हमारा लेसन था, लेसन नंबर 20, उसको हमने तीन पार्ट में पढ़ा था कि सामंतवाद होता क्या है। उसके अंदर में हमने कई सारे इतिहासकारों की जो दृष्टिकोण है उसको हमने समझा था कि सामंतवाद अलग-अलग इतिहासकारों के अनुसार किस प्रकार का है, सामंतवाद होता क्या है उसके बारे में हमने जाना था। ऐसे में रफली यहाँ पर आपको बताऊं कि सामंतवाद होता क्या है, तो सामंतवाद को आप इस तरह समझिए कि किसी भी ज़मीन पे, किसी भी भू पे अधिकार देना कुछ शर्तों के साथ में, उसे हम सामंतवाद कहते हैं। कोई भी ज़मीन है उसको हमने दे दिया किसी व्यक्ति को और कुछ अधिकार दिया कि आज से आप ये काम कर सकते हो, पर हमने उसके ऊपर कुछ शर्त भी लागू किया कि ये चीज़ें इस प्रकार से होंगी, ठीक है। तो उस शर्तों के साथ में जब हम किसी ज़मीन को देते हैं तो उसको हम सामंतवाद, फ्यूडलिज्म कहते हैं। ये एक लैटिन भाषा से बना है, ठीक है, जिसको इंग्लिश में हम फ्यूडलिज्म के तौर पे देखते हैं। आज के इस लेसन के अंदर में हम बात करेंगे कि सामंतवाद का रूप क्या है और संरचना किस प्रकार से उसका विस्तृत होता है, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। जो देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको ये भी जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि जो सामंतवाद का टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑलमोस्ट 4 से 5 चैप्टर आएंगे पूरे इस यूनिट के अंदर में, ठीक है। आपको हर एक टॉपिक को, हर एक यूनिट को अच्छे से पढ़ना है, हर एक लेसन को अच्छे से पढ़ना है, जिससे आपका पॉइंट टू पॉइंट क्लियर हो, ठीक है, क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए सामंतवाद का स्पेशली टॉपिक, क्योंकि अगर आपको क्लियर नहीं है सामंतवाद का टॉपिक तो समझिए आपके 20 नंबर तो गए, क्योंकि सामंतवाद का टॉपिक में से क्वेश्चन आना कंपलसरी होता है। यहाँ पे मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी स्टूडेंट से, जो भी व्यूवर्स हैं हमारे चैनल को देख रहे हैं, हमारे चैनल से अगर उनको बेनिफिट मिल रहा है, अगर उनको कहीं भी थोड़ा सा भी अगर लगता है कि हाँ ये फ़ायदा है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि बहुत सारे व्यूवर्स ऐसे हैं जो देखते तो हैं, बेनिफिट तो लेते हैं, बट वो सब्सक्राइब नहीं करते। वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए, ठीक है, तो सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने से आपका कुछ होना नहीं है, तो सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है कि और अच्छे से हम मेहनत करें और आपके पास तक वीडियो लेकर आएँ। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट और भी रहेगा कि अगर आप ये वीडियो को देख रहे हो, सामंतवाद को पढ़ रहे हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो अपना नोटबुक साथ में लेकर बैठे, जिससे आप पॉइंट टू पॉइंट नोट भी कर सको। और जितने भी पॉइंट्स इसमें बनाए गए हैं सारे आपके बुक से ही हैं, तो आपको कनेक्ट करने में, ठीक है, बहुत ज़्यादा ईजी रहेगा। तो आप अपना नोटबुक, अपना बुक लेकर बैठें। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। और जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहां पर भी अवेलेबल है, तो वहां से भी आप ले सकते हैं। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जब हम बात करते हैं कि सामंतवाद का रूप और संरचनाओं के बारे में, अब देखो यहाँ पे मैंने कहा कि सामंतवाद होता क्या है, तो किसी भी जमीन के ऊपर में अधिकार देना कुछ शर्तों के साथ में, उसे हम सामंतवाद कहते हैं। तो अगर मैं अधिकार दे रहा हूँ किसी भी जमीन के ऊपर में, तो मैं हूँ कौन, मैं कहलाऊंगा कौन, तो मैं कहलाऊंगा लॉर्ड, अधिपति जिसको हम बोलते हैं। तो अधिपति किसको दिया उसने जमीन, तो किसको देता है वो जमीन, तो मातहत को देता है, तो उसको हम मातहत के तौर पर देखते हैं। तो दोनों के पास में क्या अधिकार है और क्या दायित्व है उसको हम इस टॉपिक के अंदर में पढ़ेंगे। और क्वेश्चन भी बनकर आता है कि अधिपति और मातहत के अधिकारों और दायित्वों को समझाइए, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन के तौर पे इस टॉपिक को लेना है कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि अधिपति और मातहत के अधिकारों को समझाइए तो आप क्या लिखोगे, तो ये जो भी पॉइंट्स मैं यहाँ पर आपको करवाने वाला हूँ ये सारे पॉइंट्स को आप वहाँ पे एक्सप्लेन करने वाले हो। अधिपति और मातहत क्या होते हैं, दोनों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। अधिपति को हम लॉर्ड के तौर पर देखते हैं और सब सबऑर्डिनेट के तौर पर हम उसको मातहत को यहाँ पे देखते हैं। एक तरह से मान लो एक मेन अधिकारी हुआ, अधिकारी के नीचे वाला जो दूसरा पोस्ट होता है उसको हम मातहत के तौर पे देखते हैं, ठीक है। दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे पे निर्भर होते हैं, एक के बिना दूसरे का काम नहीं चल सकता, इसलिए दोनों एक दूसरे पे निर्भर होते हैं। अब मान लो मेरे पास जमीन है, तो मेरे पास जमीन है तो मैं उस जमीन का करूंगा क्या, जब तक मैं उसको दूंगा नहीं वो उसका यूज नहीं करेगा, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। अधिपति और एक सामान्य व्यक्ति के बीच में वैधानिक प्रक्रिया होती है। वैधानिक प्रक्रिया मतलब एक तरह से मान लो कानूनी प्रक्रिया होती है, ठीक है, जिसके अंदर में इकरारनामा बनाया जाता है, एक तरह से एग्रीमेंट बनाया जाता है कि किस तरीके से वो दोनों वर्क करेंगे, ठीक है। दोनों का जो रूल रेगुलेशन क्या होगा जमीन को लेकर, उसके ऊपर में इकरारनामा बनाया जाता है। दोनों ही पक्षों के ऊपर में कई सारे संबंध होते हैं, बंधन होते हैं, ठीक है, संबंध नहीं बंधन होते हैं, मतलब एक तरह से बाउंडेशंस होती हैं, दायित्व होता है कि अगर आप ये करोगे तो आपको ये भुगतना पड़ेगा, ठीक है। तो उनके ऊपर कई सारे बाउंड्री लगाई जाती है, बंधन लगाए जाते हैं, ठीक है। स्वामी सेवा मतलब अब देखो जमीन में दे रहा हूं तो मुझे बदले में क्या चाहिए, तो वहां पे जब बदले में मांगी जाती है कि स्वामी सेवा के बदले में आज़ादी प्रदान की जाती थी, कि मतलब ये कहा जाता है देखो आज से आप ना आज़ाद हो, आपके ऊपर कोई रूल रेगुलेशन नहीं है, मतलब कुछ बाउंडेशंस कम कर दी गई हैं, पर बदले में आप स्वामी सेवा करोगे, आप मेरी भक्ति करोगे, ये माना जाता था। भक्ति का मतलब ये नहीं होता था कि धूप अगरबत्ती दिखाना, मतलब भक्ति का मतलब उसका सेवा प्रदान करना, ये माना जाता था। साथ साथ में कहा जाता था कि अब देखो मैं अगर मान लो मैं मातहत हूँ, ठीक है, आप अधिपति हो, लॉर्ड हो, अब मैंने बोला कि मैं आपकी स्वामी करूंगा, स्वामी भक्ति करूंगा, तो उसके बदले में मुझे क्या मिलेगा? तो लॉर्ड क्या कहते थे, अधिपति क्या कहते थे कि हम आपकी देखरेख करेंगे कि क्या जरूरत है क्या है उसकी हम देखरेख करेंगे। साथ साथ में सुरक्षा का वचन देता था कि अगर कभी जरूरत पड़ेगा ना सुरक्षा की तो मैं आपका सुरक्षा करूंगा। साथ साथ में कहता था कि भाई आप अगर मैं ये चीजें कर रहा हूं तो आप क्या करोगे, तो कहता था अधिपति के प्रति समर्पण का भाव रखना होगा, हमेशा आपको अधिपति के प्रति समर्पण का भाव कि कहीं भी कुछ चीजें गड़बड़ ना हो उसको भाव के तौर पर रखना पड़ेगा, समर्पण का भाव कि मतलब आप पूरी तरह से समर्पित हो उसके लिए, ठीक है, पूरी तरह से उसके उसके होके रहोगे, इस तरह से माना जाता था। इकरारनामे की प्राथमिक शर्त के तौर पर भी देखी जाती थी कि आपको अधिपति लॉर्ड के लिए समर्पण का भाव रखना पड़ेगा। आठवीं आठवीं शताब्दी के जो मध्य के अंदर में मातहत हुआ करते थे उनकी हैसियत धीरे धीरे बढ़ने लगी, ठीक है, क्योंकि धीरे धीरे जब पावर्स आने लगी, धीरे धीरे पावर्स जब बढ़ने लगी तो लॉर्ड की जो पावर्स थी ऑटोमेटिक कम होने लगी। क्योंकि मान लो एक घर है, आपने बहुत बड़ा घर बनाया, घर बनाने के बाद आपने क्या किया, सोचा आपने कि यार आपका घर जो है बिहार के अंदर में बना लिया आपने, ठीक है, आप घर बनाया और आप दिल्ली के अंदर में आके रह रहे हो, ठीक है, तो घर पे आपने किसी और को अधिकार दिया कि आज से ये घर आपका है, ठीक है, आप इस पे रहो, अच्छे से यूज करो, ठीक है, और जो भी इसका रेंट वेंट बने ना तो मुझे दे देना। तो जब आप 10 साल 15 साल के बाद जाओगे ना तो जो घर भी होगा ना, घर के जो आसपास के लोग होंगे वो आपको पहचानने से इनकार करेंगे, क्योंकि जो मौलिक राइट होंगे ना वो उस व्यक्ति के पास होंगे जिसको आपने दिया था, ठीक है। लोग उसके हिसाब से आपको जानना शुरू करेंगे, ठीक है। तो आपकी जान पहचान, आपकी पकड़ कम होती चली जाएगी। तो सेम यहाँ पे अधिपति और मातहत के बीच में भी देखा जाता है, जहाँ पर मातहतों की हैसियत जो होती है, उनकी पावर्स होती है वो बढ़ने लगती है, जबकि लॉर्ड्स की जो पावर होती है वो धीरे धीरे कम होने लगती है। और आगे हम जब इसको पढ़ेंगे विस्तार में तो उसको हम वहाँ पे भी देखेंगे। मातहतों द्वारा अपने अधिपति के प्रति स्वामी भक्ति को स्वीकारा स्वीकारा जाने लगा। देखो जो मातहत हुआ करते थे वो अपने लॉर्ड को जो स्वामी भक्ति के तौर पे देखते थे कि हाँ मैं इसको एक्सेप्ट करता हूँ कि मैं स्वामी भक्ति करूंगा, और लॉर्ड के द्वारा भी जो इकरारनामा बनाया जाता था उसके अंदर में प्राथमिक शर्त के तौर पर उसको रखा जाता था कि ये चीज़ आपको करना पड़ेगा, ठीक है। कैरोलिंजियन के द्वारा जो स्वामी भक्ति की शपथ, मतलब एक तरह से शपथ दिलाया जाता था कैरोलिंजियन के द्वारा में कि आपको स्वामी भक्ति करना पड़ेगा। उसमें क्या होता था कि मातहत एक अभिजात वर्ग का सदस्य है, ये माना जाता था कि आप एक अभिजात वर्ग से आते हो, स्वतंत्र आदमी के तौर पे सेवा करोगे, मतलब ये नहीं कि जबरदस्ती दास के तौर पे। दा देखो यहाँ पे स्वामी भक्ति के लिए भी दो चीजें आपको समझना जरूरी है। एक तो हो जाता है दास, ठीक है, दास मतलब क्या, एक तरह से गुलाम, कि गुलाम है उसको स्वामी भक्ति करना ही करना है। दूसरा हो गया कि अपनी निष्ठा से स्वामी भक्ति करना, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, स्वतंत्र व्यक्ति के तौर पर सेवा करना, वो अलग चीज हुआ, ठीक है। अब स्वतंत्र व्यक्ति के तौर पर सेवा करने का मतलब क्या कि आपके पास अपने राइट्स है, आप शादी कर सकते हो, अपने बच्चे पैदा कर सकते हो, अपने घर बार बढ़ा सकते हो, ठीक है, अपना बिजनेस कर सकते हो, व्यापार कर सकते हो, ये सारे आपके पास अधिकार हुए। और जो दास होते थे उनके पास ये अधिकार नहीं होते थे, वो शादी करने के लिए भी पूछताछ करेगा, पूछेगा अपने मालिक से, ठीक है, बच्चा पैदा करने के लिए भी पूछेगा, अगर वो भी करता है तो उसके बाद में क्या रहेगा कि उसका जो बच्चा होगा वो अपने आप ही वो भी दास के तौर पर ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। तो दोनों के अंदर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है, आपको वो भी चीज़ें ध्यान में रखना होगा, क्योंकि कई बार क्वेश्चन बनकर आ जाता है, ठीक है, कि अधिपति और दासों के जो कल्चर था उसको बताइए, मातहत और दासों का कल्चर बताइए, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना रख के चलना है, ठीक है। साथ साथ में अगले हम बात करें तो यहाँ पे एक आशीर्वाद प्राप्ति के तौर पे एक कार्यक्रम ऑर्गेनाइज किया जाता था, जिसके अंदर में क्या होता था, मातहत के द्वारा मातहत के द्वारा आशीर्वाद मांगे जाता था लॉर्ड से कि आप मुझे आशीर्वाद दीजिए, मतलब अपना जमीन दीजिए, एक तरह से शपथ दिलाइए कि ये चीज़ें हैं। शपथ देने का मतलब क्या होता था कि शपथ दिलाया गया व्यक्तियों को, दस बारह मान लो मातहतों को लॉर्ड के द्वारा शपथ दिलाया गया, जिसके बाद वो जमीन का जो टुकड़ा होता था उन्हें मिल जाता था। लॉर्ड के प्रति विश्वास वो दिखाते थे कि हाँ हमारा विश्वास है आपके अंदर में, हम आपकी स्वामी भक्ति करने के लिए रेडी हैं, ठीक है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। इस तरह से ये शपथ समारोह किया जाता था, जिसमें मेन फोकस ये रहता था सभी को दिखाने के लिए कि ये अभिजात वर्ग के सदस्य हैं और एक स्वतंत्र आदमी के तौर पर सेवा करने का शपथ ले रहे हैं, ये यहाँ पे मेन मोटिव रहता था। आज़ाद आदमी के रूप में अधिपति के प्रति धर्म ग्रंथ पर हाथ रखकर निष्ठावान रहने की शपथ लेते थे। अब देखो, आज़ाद आदमी के रूप में मतलब मैं किसी का गुलाम नहीं, धर्म ग्रंथ, जो भी उनकी जो धार्मिक ग्रंथ हुआ करते थे, जैसे हमारे भारत में भगवत गीता के ऊपर में रखकर शपथ लेते हैं, ठीक है, कोर्ट के अंदर में, तो सेम उस तरीके से यहाँ पे भी शपथ लिया जाता था। आशीर्वाद और स्वामी भक्ति की शपथ दोनों पक्षों के जीवित रहते कायम रहती थी, जब तक जिंदा हैं, जब तक वो चीज़ें एक्सेप्टेबल रहती थी, कायम रहती थी कि भाई ये शपथ आपने लिया है। कोई भी एक तरफा समाप्त नहीं किया जा सकता था। कोई व्यक्ति बोले दस दिन बाद कि यार आप मैं मेरा मन खराब हो गया, मैं नहीं कर रहा, ठीक, इस तरह से चीज़ें नहीं होती थी, ठीक है। साथ साथ में अगर कोई इस तरह का करता भी था, तोड़ता भी था रूल्स को, तो उसको दंड का अधिकारी होता था, दंड भी दिया जाता था, ठीक है। आशीर्वाद प्राप्त करने और स्वामी भक्ति की शपथ लेने के समारोह में खास तौर पर फ्रांस के अनुदादित चुंबन, ठीक है, की आवश्यकता शामिल होती थी। मतलब जो आपने कई बार देखा होगा फ्रांस के, जब आप देखोगे फ्रांस कल्चर का, तो वहाँ पे किस करने का बहुत ज़्यादा कल्चर है कि मतलब एक दूसरे को किस करना, जब हम चीज़ों को एक्सेप्ट कर रहे होते हैं कि हाँ शर्त मिलाते हैं, तो जैसे इंडिया में क्या होता है, शर्त मिला रहे तो हम हाथ हैंड चेक करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे चुंबन का एक कल्चर था, तो वहाँ पे ये भी देखा गया कि इस तरह का शपथ समारोह के अंदर में चीज़ें किया जाता था, ठीक है। तो ये तो कुछ खास करके आपके बुक में हाईलाइट नहीं किया गया, बट यहाँ पे बताना जरूरी था, so I accept it, explain it, sorry. यहाँ पे आगे हम बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे खेती के लिए जमीन देने के समय आमतौर पर आशीर्वाद और स्वामी भक्ति की पूरी शपथ ली जाती थी। अब जैसी जमीन दिया जाता था ना, तो वहाँ पे स्वामी भक्ति की शपथ ली जाती थी कि किस तरह से आप स्वामी भक्ति करोगे, और लॉर्ड के द्वारा शपथ दिलाया जाता था। मातहत द्वारा प्राप्त संपत्ति पर कार्य करने और मालिक के प्रति निष्ठावान रहने का दावा किया जाता था। अब देखो, लॉर्ड ने जमीन दिया तो लॉर्ड तो अपनी तरफ से कह रहा है कि भाई शपथ लो, पर तो मातहत क्या करेगा, तो मातहत भी क्या करता था, भैया देखो मैं इस जमीन पे कार्य करूंगा, निष्ठावान रूप से आपके लिए समर्पित रहूंगा, ये उसका दावा करता था, ठीक है। अधिपति द्वारा मातहत के लिए प्रतीक चिन्ह भेंट रूप में दिया जाता था। जो अधिपति होते थे ना, जो लॉर्ड होते थे, वो मातहतों को एक प्रतीक चिन्ह भी देते थे कि आज से तुम्हारा प्रतीक चिन्ह ये है। आपने गेम ऑफ थ्रोन अगर देखा हो, मैं बहुत बार आपको गेम ऑफ थ्रोन का एग्जाम्पल देता हूँ। रीजन ये है कि गेम ऑफ थ्रोन के अंदर में आपका ऑलमोस्ट ये जो सामंतवाद का जो चैप्टर है ना, वो बहुत हद तक अच्छे से क्लियर हो जाता है। आप वहां पे देखोगे जितने भी राजा हुआ करते थे ना, सबके पास अपना अपना एक अलग सिंबल होता था कि अगर कोई फरमान किसी राजा के थ्रू निकाला गया तो उस डिपार्टमेंट का स्टम्प स्टैंप लगकर आना चाहिए ना। अगर मान लो रक्षा मंत्रालय ने कुछ फरमान निकाला कि आज से ये चीज़ ऐसा होगा और वो विदेश मंत्रालय का ही मोहर यूज कर रहा है, तो बाद में बंदे कंफ्यूज नहीं जाएंगे कि यार किसका था ये, ठीक है। मान लो मोदी जी कुछ कर रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ कर रहा है और केजरीवाल के स्टैंप पे वो चला रहे हैं, तो भाई केजरीवाल तो बोलेगा मोदी जी हमारे काम ही नहीं करने दे रहे, ठीक है, हमारा नाम को खराब कर रहे हैं, और कह भी सकता है वो बंदा, कुछ भरोसा नहीं। तो यहाँ पे सेम चीज़, मतलब हर व्यक्ति के लिए एक अलग प्रतीक चिन्ह भेंट किया जाता था। जितने भी मातहत, मान लो मैं मैं अधिपति हूँ, लॉर्ड हूँ, मेरे पास टोटल सात मातहत है, तो सातों के लिए एक अलग अलग प्रतीक चिन्ह, एक तरह से सिंबल मैं वेट करूंगा कि अपने स्टैम्प पेपर पे इस वाले सिंबल का आप उपयोग करोगे।
मातहत का दायित्व होता था कि अपने मालिक का सेवा करना, ठीक है, जिससे आमतौर पर सहायता या सलाह के रूप में वर्गीकृत किया गया। अब देखो जो ये सेवा करना जो है ना वर्ड, ठीक है, कई जगह पे स्वामी भक्ति बोला जा रहा है, कई जगह पे उसको दास के तौर पे देखा गया, कई जगह पे उसको ये बोला गया कि भाई ये स्वामी भक्ति नहीं कर रहा, दास नहीं कर रहा है, क्या कर रहा है, सहायता कर रहा है। सहायता मतलब क्या कि राजा से जमीन संभल नहीं रहा, ठीक है, लॉर्ड से जमीन संभल नहीं रहा, तो उसका जमीन को संभालने का काम कर रहा है, कर वसूलने का काम कर रहा है। तो इस तरह से वर्गीकृत के तरीके इस तरह से वर्गीकृत किया गया कि सलाह देने का काम कर रहा है, ठीक है, सहायता करने का काम कर रहा है, इस तरह से इसको दिखाया गया। मातहतों के द्वारा जो सैनिक सेवा कराई जाती थी, जो सैनिक होते थे उनकी सेवा कराई जाती थी, सैनिक जरूरत पड़ने पर सैनिक वैनिक लिया जाता था मातहतों के द्वारा में। मातहतों को सैनिक इकट्ठा करने का भार सौंपा जाता था। जो मैंने बताया था ना आपको कि भूमि के ऊपर कुछ शर्त लागू करना, तो कुछ ये शर्तें मैं बता रहा हूँ आपको किस तरह से होती थी। सैनिक की जरूरत पड़ रही है तो सैनिक की जरूरत देना, ठीक है, सैनिक सेवा करवाना, ठीक है, अगर हथियार की जरूरत पड़ रहा तो हथियार कर देना, ये सारी चीज़ें मातहतों के द्वारा करवाया जाता था। सैनिक भूमिका के साथ साथ में अधिपति घरेलू कार्य भी देखते थे, ठीक है। अलग मान लो उनके घर में किसी तरह का, लॉर्ड के घर में किसी तरह का किसी चीज़ की जरूरत है तो वो भी मातहतों के द्वारा पूरा किया जाता था, ठीक है। अधिपति बिना किसी उत्तराधिकारी के मर जाता था तो उसे मातहत उस समय तक अधिपति के मातहत माने जाते थे, ठीक है। मान लो अधिपति, जैसे मान लो जो लॉर्ड है वो बिना किसी उत्तराधिकारी के ही मर गया, लॉर्ड ने किसी को अपना उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी घोषित नहीं किया, तो मातहत उस समय तक पूरे मातहत माने जाते थे, ठीक है। मृत व्यक्ति के उत्तराधिकारी जब तक तय नहीं होता था वो पूरे जमीन के मातहत माने जाते थे कि हाँ इस पे अभी इस व्यक्ति का अधिकार है। जब उस उसके घर से, उसके सगे संबंधी से किसी को अधिपति घोषित किया जाता था, लॉर्ड घोषित किया जाता था, वैधानिक रूप से उत्तराधिकारी घोषित किया जाता था, तब तक वो व्यक्ति ही रहता था, ठीक है। यदि किसी पक्ष द्वारा दायित्व को पूरा नहीं किया जाता तो उसे दंड देने का प्रावधान दिया जाता था। अगर मान लो जो भी शर्त नियम है अगर किसी ने व्यक्ति ने पूरा नहीं किया तो उसको दंड भी दिया जाता था। बारहवीं तेरहवीं शताब्दी तक यह व्यवस्था प्रभावी हो गई पूरी तरह से, ठीक है। टकराव का समाधान सशस्त्र संघर्ष द्वारा किया जाता था। अगर मान लो कई बार क्या होने लगा कि आपसी टकराव जैसी स्थिति बन जाती थी, जब मातहत की मृत्यु हुई, ठीक है, या फिर अधिपति की मृत्यु हुई, ठीक है, जब हम उत्तराधिकारी की बात करते हैं तो आपसी टकराव संघर्ष का स्थिति बनता था। और संघर्ष के तौर पर जब देखा जाता था तो लड़ाई झगड़े ये चीज़ें रहती थी, हथियारों का उपयोग बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ जाता था। जमीन एक करार के तहत दी जाती थी, जो जमीन होती थी ना, जो हमने जमीन दिया, आपको मैं शुरू से बता रहा हूँ इकरारनामा, ठीक है, तो वहाँ पे करार के तहत ही दिया जाता था, एक मतलब रजिस्ट्री होती थी, प्रॉपर एक डॉक्यूमेंट बनता था कि हाँ इस तरीके से आपको ये ज़मीन दिया जा रहा है, ये शर्तें हैं, आप इसको मानोगे, इसके तहत यहाँ पे ज़मीन प्रदान की जाती थी। ज़मीन पर मातहतों के बढ़ते प्रभाव के कारण कब्जा करना कठिन होता चला गया। अब देखो कई बार क्या होता था, अधिपति किसी को मातहत चुन लेते थे कि हमें इस व्यक्ति को ज़मीन देना है, इसके ऊपर कुछ शर्तें लागू कर देते थे कि आपको हमें ये करना है वो करना है, इस तरह से कर देते थे। पर जब अधिपति को, लॉर्ड्स को जमीन वापस चाहिए होता था तो जो मातहत होते थे उनका प्रभाव इतना ज़्यादा बढ़ चुका होता था कि ज़मीन पे वापस से कब्जा करना बहुत कठिन हो जाता था, ठीक है। तो वो धीरे धीरे इसी तरीके से लॉर्ड्स की पावर कम होती चली गई और जो मातहत होते थे उनकी पावर बढ़ती चली गई, ये भी यहाँ पे देखा जाता है। बारहवीं शताब्दी में फ्रांस में ज़्यादा से ज़्यादा अस्थायी जब्ती या फिर कब्जा होने लगा, ठीक है। समय के साथ अधिपति और मातहत के अधिकारों में भी परिवर्तन देखा गया, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारा जो पहला वाला क्वेश्चन था कि अधिपति और मातहत के अधिकार क्या हैं, दायित्व क्या है, उसके बारे में हमने समझा। अगर आपका क्वेश्चन बनकर आता है कि अधिपति और मातहत के अधिकारों और दायित्वों को समझाइए, उसको विस्तृत कीजिए, एक्सप्लेन कीजिए, तो आप यहाँ पे आप इसको बता सकते हो, सारे पॉइंट्स को बता सकते हो। पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा, जिससे आपको ईजिली और अच्छे से टाइम के साथ में बैठकर समझ सकते हो। चलिए हम अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। अगला टॉपिक आता है कि फीफ की प्रकृति होती क्या है, फीफ होता क्या है, फीफ की प्रकृति है क्या। अब देखो फीफ मतलब होता क्या है, मतलब एक तरह से जमीन का टुकड़ा। अब मातहत को जो जमीन दी गई लॉर्ड के द्वारा, उस जमीन को कुछ तो बोलेंगे ना, तो उस जमीन को यहाँ पे हम फीफ के तौर पर कहा जाता है। मातहतों को दी जाने वाली भू संपदा जो जमीन दी गई उसको फीफ या बेनिफिस कहते हैं, आपको याद रखना है। अगर आपका क्वेश्चन चेंज करके आ जाता है कि बेनिफिस क्या होता है, बेनिफिस की प्रकृति को समझाइए, बेनिफिस का स्वरूप किस प्रकार का है, तो भी आपको फीफ को ही बताना है क्योंकि दोनों सेम होते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। सामंती कानून पर आधारित मध्ययुगीन अनुबंध एक जागीर एक केंद्रीय तत्व था, ठीक है। देखो जो सामंती, जब हम सामंती कानूनों को पढ़ते हैं कि किस तरीके से चीज़ें चल रही थी, किस तरह से जो इकरारनामा बनाया जाता था, किस तरह से सब कुछ चल रहा था, तो एक जागीर जो मतलब ये कहते हैं ना बाप का मेरा जागीर है, मतलब क्या मेरा अधिकार है उसके ऊपर में, जागीर जो वर्ड है वो केंद्रीय तत्व माना गया पूरे सामंती व्यवस्था का, ठीक है। लॉर्ड ने जमीन दिया, क्यों दिया? क्योंकि वो उसकी जागीर थी, क्योंकि वो उसकी जमीन थी, ठीक है। मातहत ने जमीन पे अपना अधिकार जमाना शुरू किया, क्यों किया? या उसने अपना उत्तराधिकारी घोषित करना शुरू किया, क्यों किया? क्योंकि उसके उत्तराधिकारी द्वारा यह माना गया कि ये मेरी जागीर है, मेरे बाप की जागीर है। तो उस तरीके से यहाँ पे चीजें केंद्रीय तत्व के तौर पे जागीर को देखा जाता है। किस टाइम पे देखा जाता है? तो मध्ययुगीन समय के टाइम पीरियड पे देखा गया। इसमें संपत्ति रखने का एक रूप या जागीरदार के जागीरदार का अधिपति द्वारा दिए गए अन्य अधिकार शामिल थे। अब देखो इसके अंदर में ना जागीर जब हम बात करते हैं तो इसमें नॉर्मली सामंती कानून के अंदर में क्या रखा गया कि आपके पास पावर है किसका, संपत्ति रखने का, आप संपत्ति रख सकते हो, या फिर जागीरदार के रूप में अधिपति द्वारा दिए गए जो अधिकार हैं उसको आप रख सकते हो। इस तरीके से कानून व्यवस्था किया गया था, ठीक है। मतलब संपत्ति रखने के साथ साथ में अधिकार भी कुछ दिए जाते थे कि किस तरह से आप उन संपत्ति को रेगुलेट करोगे, किस तरह से उस संपत्ति को विकसित करोगे, उसके लिए भी यहाँ पे चीजें की जाती थी। लॉर्ड अपने घर में मातहतों को रख सकता था, ठीक है। जो लॉर्ड होते थे वो अपने घर में भी मातहतों को जगह देते थे कि आप हमारे यहाँ पे रह सकते हो। प्रमुख मातहतों को, ये ऐसा नहीं होता था कि सभी को उन्होंने बुला लिया, ठीक है। वो अपने खर्चे पे रोटी, कपड़ा, मकान देते थे जो मातहत होते थे उनको। काम के बदले में एक संपदा या जमीन देते थे, ठीक है। मतलब आप इस तरह से मान के चलो ये बहुत हद तक सिमिलर दासों से ही माना जाता था। जो मातहत होते थे वो बहुत हद तक सिमिलर ही होते थे दास से। दासों को भी घर में रखा जाता था, मातहतों को भी घर में रखा जाता था, बस इनको दासों की तरह ट्रीट नहीं किया जाता था, इनके पास कुछ स्पेशल राइट्स होते थे, ठीक है। तो मातहतों के क्या होता था कि घर में रह रहे हैं, उनका रोटी खा रहे हैं, उनका कपड़ा खा रहे हैं, तो उसके बदले में सेवा कर रहे हैं, और सेवा करने के बदले में क्या होता था कि उनको जमीन दे दी कि चलो आप जमीन पे भी राज करो, ठीक है, और बदले में मुझे कुछ चीज़ें और देना, इस तरह से चलता था। ऊपर से मिलने वाली जो आय होती थी, मिलने वाली आय से वो अपना जीवन व्यापन करते थे, जिस तरह से भी उनका सोर्स हो रहा है इनकम का, उससे वो जीवन व्यापन करते थे। बदले में मातहत उनको सेवा करनी पड़ती थी। अब देखो, अगर लॉर्ड उनको रोटी दे रहा है, कपड़ा दे रहा है, मकान दे रहा है, तो उसके बदले में कुछ तो चाहिए होगा ना, तो सेवा के लिए बोलते थे कि भाई हमारी सेवा करो। फीफ होता क्या है, तो एक भू संपदा होता है, जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूँ। भू संपदा का आकार अलग अलग होता था। अगर मान लो चार मातहत है तो जरूरी नहीं है कि चारों मातहत का जो आकार होगा जमीन का वो बराबर होगा, तो यहाँ पे अलग अलग प्रकार की भू संपदा देखी गई। निम्न प्रकार, प्रकार के अधिकार उनको मिलता था। किस तरह का अधिकार मिलता था जो फीफ जिनके पास जाता था, अधिकार किस तरह के होते थे, तो कर वसूलने का, अगर उस जमीन पे पचास घर है तो पचास घर से कर वसूलना, बाजार से शुल्क वसूलना, सिक्का ढालने का अधिकार, ठीक है, अपना सिक्का बना सकते थे, न्याय देने का अधिकार, अगर कोई गलत कर रहा है तो उसको न्याय देने का अधिकार कर सकते थे, वकील मेयर संरक्षण ग्रहण करना, ठीक है, वकील मेयर जैसे जो चीज़ें होती है वो भी वहाँ पे वो अपॉइंट कर सकते थे, ठीक है, कानूनी प्रक्रिया का वो सहारा ले सकते थे, अन्य प्रकार के और भी अधिकार दिया जाता था। ये मेनली अधिकार यहाँ पे देते थे। इस प्रकार फीफ जिसे भू संपदा नहीं होती थी, मतलब मान लो किसी के पास फीफ नहीं है, ठीक है, मतलब हर बार जैसे फूक फीफ को हर बार भू संपदा के तौर पे ना देखकर कई बार उसे मुद्रा फीफ के तौर पे भी देखा गया कि भाई वो एक अर्निंग सोर्स के तौर पे भी, अगर मान लो आप कर वसूल रहे हो, टैक्स वसूल रहे हो, तो टैक्स से क्या है, पैसे आया, ठीक है, बाजार में शुल्क वसूल रहे हो, शुल्क मतलब क्या, टैक्स वसूल रहे हो, उससे भी पैसा आया, आपने खुद सिक्का घर में ढाल रहे हो, सिक्का को बना रहे हो, तो वो भी क्या एक तरह से पैसे का सोर्स है। और न्याय देना, अधिकार देना, तो मतलब क्या फीफ को हर बार हम भू संपदा के तौर पर नहीं देख सकते, हर बार वो भू संपदा नहीं होती थी, वो मुद्रा संपदा के तौर पर भी, मुद्रा फीफ के तौर पर भी देखा गया, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगर क्वेश्चन बन के आ जाए ना एक नंबर में कभी कि मुद्रा मुद्रा फीफ क्या होता है, तो आपको ये बताना है जहां पर भू संपदा को इंपॉर्टेंस नहीं मिलती, जहां पर टैक्सेस को और अलग अलग जो सोर्स होते हैं मनी को, मुद्रा को जहां पर इंपॉर्टेंस मिलता है, तो उसे हम मुद्रा फीफ के तौर पर देखते हैं। इस प्रकार फीफ नियमित तौर पर आमदनी होती रही। फीफ से जो आमदनी होती थी नियमित तौर पे होता था कि मतलब ये नहीं कि भाई इस बार फसल नहीं हुआ कैसे करूं, तो अलग अलग तरीके से टैक्स भी वसूलते थे, तो उससे भी आमदनी होता रहता था। फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड आदि जैसे में इस प्रकार की व्यवस्था थी। ग्यारहवीं शताब्दी में धार्मिक आंदोलन में सर्वप्रथम फीफ को समाप्त करने का प्रयास किया गया। इस आंदोलन के स्वरूप अधिपति की ताकत में कमी आई। फीफ मातहतों की पैतृक संपत्ति मानी जाने लगी। फीफ पर वंशानुगत अधिकार नहीं था, ठीक है। वंशानुगत अधिकार मतलब क्या है कि मेरे बाद मेरे बच्चे का हो, ये अधिकार नहीं था फीफ के ऊपर में। मातहतों की मृत्यु के बाद में फीफ पुनः अधिपति के पास चला जाता था। जो भी मातहत, मान लो एक अधिपति, एक लॉर्ड के द्वारा फीफ किसी व्यक्ति को दिया गया कि आज से ये जमीन आपकी है, तो अगर उस फीफ वाले व्यक्ति को मातहत की मृत्यु हो जाती है तो क्या होगा कि जो फीफ होगा किसके पास चला जाएगा, तो मातहत लॉर्ड के पास चला जाता था, ठीक है। मातहत के उत्तराधिकारी उस फीफ पर अधिकार कर लेते थे। पर आगे चल के धीरे धीरे कल्चर क्या होने लगा कि जैसे ही मातहत की मृत्यु हुई तो उसका जो बच्चा होता था वो उस जमीन पे कब्जा कर लेता था और उसको छोड़ने के लिए राजी नहीं होता था। इसके बाद क्या होता था, देखा गया कि लॉर्ड्स की पावर धीरे धीरे कम हुई और मातहतों की पावर यहाँ पे बढ़ती चली गई। यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस इस कारण से यहाँ पे देखा जाता है। इंग्लैंड में बारहवीं शताब्दी में फीफ के वंशानुगत अधिकार की प्रथा शुरू हुई। जो वंशानुगत मतलब क्या कि उस व्यक्ति के बाद उसके बच्चे का होगा, उस बच्चे के बाद उसके बच्चे का होगा, इस तरह से वंशानुगत अधिकार की प्रथा यहाँ पे शुरू की गई। पर इससे पहले का जो व्यवस्था था कि अगर मातहत की मृत्यु होती है तो वापस से वो फीफ किसके पास चला जाएगा, लॉर्ड के पास चला जाएगा, मालिक के पास चला जाएगा, ये यहाँ पे माना जाता था। पर इंग्लैंड में बारहवीं शताब्दी में यहाँ पे चेंजेस आता है। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन हो जाता है। एक यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बनता है कई बार कि फीफ के अधिकारों को समझाइए। ठीक है, फीफ के पास क्या क्या अधिकार है उसको समझाइए। तो यहाँ पे फीफ के अधिकार क्या होते हैं कि अधिपति द्वारा राहत शुल्क की मांग करना, ठीक है, थोड़ा सा राहत देना, ये हमें देखा जाता था। फीफ के उत्तराधिकारी, सॉरी सॉरी यहाँ पे हम बात करें तो फीफ के उत्तराधिकारी क्या है, अधिकार अधिकार अलग है और उत्तराधिकारी अलग है, तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना आप। फीफ के जब हम उत्तराधिकारी की बात करते हैं, उत्तराधिकारी मतलब क्या कि फीफ के बाद जैसे जो मातहत है उसके बाद में कौन बनेगा, ठीक है, किसके पास वो जमीन जाएगा। फीफ होता क्या, तो एक जमीन का टुकड़ा को हम फीफ बोल रहे हैं, ठीक है, तो फीफ का उत्तराधिकारी मतलब फीफ किसके पास ट्रांसफर होगा, ठीक है, पावर ऑफ अटॉर्नी किसके पास जाएगा, ये आप समझ के चलिए। अब देखो, लॉर्ड ने एक व्यक्ति को चुना जो मातहत के तौर पर वर्क कर रहा है, ठीक है, मातहत के तौर पर वर्क कर रहा है, तो उसको हमने जमीन दे दिया, भैया उसको हमने जमीन दिया, उसको हम जमीन को क्या करें कि फीफ है ये, ठीक है, हम उसको फीफ के तौर पर हम उसको देख रहे हैं। अब उस फीफ के बाद लॉर्ड की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। अब मृत्यु के बाद उस जो जमीन है वो किसके पास जाएगी, तो जमीन किसके पास जाना चाहिए, इसके पुत्र के पास जाना चाहिए। तो ये जो अधिकार है इसको हम उत्तराधिकारी के तौर पर बोलते हैं कि कौन बनेगा अगला, ठीक है। जबकि पहले स्टार्टिंग के टाइम पीरियड में ये देखा गया कि जैसे ही मातहत की मृत्यु हुई तो वो सारा वापस से लॉर्ड के पास चला गया, पर धीरे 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 समय के साथ में बारहवीं शताब्दी के आसपास में धीरे धीरे चेंजेस आई और अलग अलग जगह में परिवर्तन भी देखा गया। तो फीफ के जब हम उत्तराधिकारी की बात करते हैं तो इसमें कहते हैं कि अधिपति द्वारा राहत शुल्क की मांग की जाती थी। राहत शुल्क क्या होता है, तो जैसे कहा जाता था भैया देखो आप जमीन ले लेना कोई दिक्कत नहीं है, पर मुझे बदले में कुछ और भी चाहिए, ठीक है, ये लॉर्ड के द्वारा कहा जाता था, अधिपति के द्वारा कहा जाता था। अधिपति क्या कहते थे कि मातहत्ता जो जमीन है, फीफ है, वो हम प्रदान करने के लिए रेडी हैं, ठीक है, प्रदान करना, आशीर्वाद देना, स्वामी भक्ति की शपथ लेना और अभिषेक करने के लिए शुल्क मांगा जाता था कि भैया अब देखो, मतलब एक तरह से ना राज सिंहासन पे क्या होता है कि राज सिंहासन का आपका क्या कहता है, राज्याभिषेक, ठीक है, राज्याभिषेक कहा जाता है ना राजा बनने के लिए। तो अब पिता की मृत्यु हो गया, बेटे को राजा अभिषेक राज्याभिषेक करवाना, तो ये चीजें उनको देना पड़ता था, मातहत्ता प्रदान करना, आशीर्वाद देना, स्वामी भक्ति की शपथ लेना, अभिषेक करना, ये सारी चीजें मांग की जाती थी। इसके उसके स्वरूप में क्या मांगा जाता था, एक घोड़ा या घुड़सवार के लिए हथियार मांगा जाता था, या फिर वो सब भी नहीं दे सकते तो एक साल का कर मांगा जाता था कि आप एक साल का टैक्स दे दो और आपका जमीन हो गया।
धार्मिक आधार पर जो भूखंड प्रदान किए जाते थे, मान लो किसी ने बोला कि भैया मैं, मेरा ये इच्छा पूरा हो जाएगा तो मैं जमीन दान में दूंगा, ब्राह्मणों को दस ब्राह्मणों को दान दूंगा, ऐसा करके बोल दिया, तो धार्मिक आधार पर जो भूखंड दिए जाते थे उस पर कर नहीं लिया जाता था, उस पर यह अधिकार लागू नहीं होते थे, ये शर्तें लागू नहीं होती थी, उस पर कोई उत्तराधिकारी का यहाँ पे रूल नहीं चलता था। मातहतों की मृत्यु के पश्चात में जो उत्तराधिकारी होते थे, अगर नाबालिग है तो उसका जो भी करीबी संबंधी होगा उसको मातहत्ता प्रदान की जाती थी, उसको फीफ प्रदान किया जाता था, ठीक है, उसको अधिकार दिया जाता था, ठीक है। यहाँ समझ में आता है। यहाँ पे एक अगला टॉपिक आता है कि एक मैनोर, ठीक है, मैनोर के विभिन्न प्रकार के कृषक, ठीक है। मैनोर मतलब क्या होता है कि मतलब जैसे ये आप ना वर्ग विभाजन हम करते हैं भारत के अंदर में कि ये ब्राह्मण है, ये क्षत्रिय है, ठीक है, ये वैश्य है, ये शूद्र है, ठीक है, एक दो तीन चार ऐसा करके हम बांट रहे हैं ना, उसी तरह से यहाँ पर है कि अधिपति हो गया, ठीक है, माथत्ता हो गया, मैनर हो गया, ठीक है, नाइट हो गए, किसान हो गया, तो इस तरीके से मतलब ये पूरा अधिपति का पूरा सीक्वेंस चल रहा होता है। तो मैनर को एक तरह से कृषक के तौर पे भी देखा जाता है कि वो कृषक उत्पादक व्यक्ति वर्ग में उसको शामिल किया जाता है। आर्थिक उत्पादक उसका मूल स्रोत होता है कि आर्थिक इकोनॉमिक सोर्स को किस तरह से हम प्रोड्यूस कर सके, उसको उनका मेन सोर्स के तौर पे देखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे सामाजिक जीवन की आधारभूत इकाई माना जाता है मैनर को। छोटे छोटे आस, जो आश्रित खेतों में शामिल होते हैं, मतलब छोटे छोटे जो खेत होते हैं उस पर उनका डिपेंडेंसी रहता है बहुत ज़्यादा। साथ साथ में देखोगे इन खेतों पर अधिपति का सीधा अधिकार होता था, ठीक है। खेतों पर कृषि दास और इस जमीन से जुड़े किसानों के द्वारा खेती कराया जाता था। सबसे अधिक जनसंख्या कृषि दासों की होती थी इन जमीनों पे, ठीक है। जो कृषि दास होते थे उनका सबसे ज़्यादा संख्या होता था इन जमीनों पे। दासों को सर्फ कहा जाता था, सर्फ, सर्फ वाला ये सर्फ एक्सल वाला सर्फ नहीं, दासों को सर्फ के तौर पे कहा जाता था। कानूनी कानूनी तौर पर इन खेतों में छोड़ने की आज़ादी नहीं होती थी। अगर मान लो कोई दास है तो ऐसा नहीं होता था कि मैं बोल रहा हूँ अब नहीं करूंगा, तो छोड़ नहीं सकते थे कानूनी तौर पर उन खेतों को। अनेक सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रतिबंध भी लगाए जाते थे। संपत्ति बेचने का अधिकार नहीं होता था, संपत्ति बेच नहीं सकते थे, मजदूरी नहीं कर सकते थे, मर्जी से शादी नहीं कर सकते थे। दासता की प्रथा वंशानुगत हो गई थी। अगर कोई व्यक्ति सर्फ है, दास है, तो वो क्या करेगा, उसका बाद उसका बच्चा भी दास के तौर पे, सर्फ के तौर पर वर्क करेगा। उनसे बेगार लिया जाता था। बेगार मतलब होता क्या है, मतलब बेगार मतलब क्या है, बिना काम का, मतलब काम भी करवाना, पैसा नहीं देना, फ्री में काम करना बेगार कहलाता है, ठीक है। तो बेगार उनसे लिया जाता था। यहाँ पे अगला टॉपिक आता है हमारा नाइट का। नाइट एक तरह से मान लो गार्ड के तौर पर ट्रीट किया जाता है कि नाइट क्या है, गार्ड है, ठीक है। तो जॉर्ज डूबी के अनुसार कहा गया नाइट सामंती शोषण का प्रमुख स्रोत था। सामंत उन्हें पुलिस वालों के तौर पर, गार्ड के तौर पर यूज करते थे, ठीक है, अपने रक्षक के तौर पर यूज करते थे सामंतवाद के अंदर में, ठीक है, जो भी अधिपति होते थे ये सारे। नाइट एक घुड़सवार सैनिक हुआ करता था जिसके पास में एक लंबा बर्छा होता था, भाला होता था, और वह दुश्मनों को घायल करने के लिए उसका उपयोग करता था, निकल जाता था घायल करके, उसका घायल करने के लिए उपयोग करता था। अधिपतियों के लिए यह घुड़सवार सैनिक अत्यधिक महत्वपूर्ण होते थे। जो अधिपति होते थे उनके लिए घुड़सवार सैनिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे।
घुड़सवार सैनिक अधिपतियों की रक्षा करते थे। घुड़सवार घुड़सवारों की सामाजिक स्थिति अच्छी थी बाकियों के मुकाबले में। किसानों से कर वसूलने और इनका उपयोग किया जाता था, मतलब किसानों से जो टैक्स वैक्स वसूलने के लिए भी इनका उपयोग किया जाता था। तो एक तरह से मान लो पुलिस वाले के तौर पे वर्क करते थे कि किस तरह से पुलिस वालों का उपयोग अलग अलग जगह पे कर रहे हैं, तो उस तरह से उनको उपयोग किया जाता था नाइट्स का। ठीक है, तो अब देखो इस चैप्टर को हम थोड़ा सा रफली एक बार वापस से क्लियर करते हैं, और यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो भी हैं, वो मैं बता चुका हूँ। एक बार मैं बताता हूँ आपको कि कौन सा क्वेश्चन किस तरीके से बनता है, आपको ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है जिससे आप इजीली इसको समझ सको। हम अगर वापस से बात करें फर्स्ट में, तो अधिपति और मातहत के अधिकार आता है और दायित्व पूछा जाता है कि अधिपति क्या है, लॉर्ड, और मातहत क्या है, उनके अधिकार को बताइए, उनके दायित्व को बताइए। तो ये सारे पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए हैं, ये सारे पॉइंट्स को यूज कर सकते हो और अच्छे नंबर मिल जाते हैं। फीफ की प्रकृति होती क्या है, फीफ होता क्या है, ये आपको बताना होता है कि फीफ कहते किसे, ये हमें पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, तो इसको भी आपको याद रखना है। ठीक है, उसके बाद में मैं बात करूँ आपको तो फीफ का उत्तराधिकारी कौन है, फीफ को अगर एक मातहत की मृत्यु के बाद फीफ किसको ट्रांसफर होगा, इसके बारे में भी बात किया जाता है। मैनर क्या होता है, मैनोर क्या होता है, मैनर मैनोर क्या होता है, इसको भी यहाँ पे पूछा जाता है, तो इसको भी समझ के रखना है आपको। और नाइट क्या होता है, यहाँ पे ये क्वेश्चन बनकर आता है। टोटल चार से पाँच पॉइंट है जिसके अंदर पूरा चैप्टर क्लियर हो जाता है। ऑलमोस्ट बहुत बड़ी वीडियो बन गई होगी, आई होप सो। आप वीडियो को लास्ट तक देख रहे हो, अगर समझ में आ रहा है तो मैं आई होप सो आपके नंबर बहुत अच्छे आने, आने वाले हैं, क्योंकि जो सामंतवाद का टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर इसमें से क्वेश्चंस बनकर आते ही आते हैं। ठीक है, तो आप इस टॉपिक को अच्छे से कीजिए जिससे आपका टॉपिक क्लियर हो और अच्छे नंबर आए। यहाँ पे वीडियो के एंड में मैं आप सभी स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको कोई भी डाउट है, कुछ भी कंफ्यूजन है, अगर समझ नहीं आ रहा है, ठीक है, तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जिससे आपका डाउट क्लियर हो। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ना चाहते हो तो आप कमेंट कीजिए, ठीक है, मैं आपको लिंक दे दूंगा कमेंट बॉक्स के अंदर में, जहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.